हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू अनन्या के चन तो आज मैं फिर लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक नई डिसिपी तो आज मैं बनाऊंगी मेटे अलू का बहुत ही स्वाधिश्ट सा सब्जी आप लोग इसे क्या कहते हैं कमेंड करके प्लीज बताना मत बूलिएगा क् इसे मेटे ही कहते हैं चलिए देखते हैं मैं इसे किस तरीके से क्लीन करती हूँ तो यहां पर मैंने एक थाली ले लिया है और मैंने इसे बीच से कट कर दिया है और इसे मैं पूरी अच्छी तरीके से छील लूँगी और छील करके इसे एक गमले में पानी ले लिया है और उसमें एट करूंगी अगर आप इसे पानी में नहीं डालते हो छीलने के बाद वैसे ही रख देते तो तो वो ये लाल हो जाता है तो अगर ऐसे पानी में रखते हैं तो दिखने में वाइट रहते हैं अगर पानी में नहीं रखते हैं तो वो देखने में लाल हो जाता है तो आप इसे पानी में ज़रूर रखें तो मैंने सारे मेटे अलू को अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है उसका छिलका सारा उतार दिया है और इसे हातों की मदद से अच्छे से इसे साफ कर लीजिएगा क्योंकि ये मिटी के अंदर रहता है तो अगर थोड़ा बहुत भी मिटी रह गया तो फिर सबजी किरकिराने लगता है या फिर खराब हो जाता है तो आप लोग इसे एकदम अच्छी तरीके से तीन-चार बार वाश करिएगा वाश करके इसे अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिएगा जैसे देखिए मेरा थोड़ा सा किनारे में छूट गया था तो मैं उसे भी अच्छी तरीके से क्लीन कर लूँगे वरना सबजी खराब बनेगी देखिए मैंने सारे मेटे आलू को धो करके एक प्लेट में निकाल लिया है और मैंने गमले में फिर साफा पानी ले लिया है और मैं छोटे छोटे पीसेस के क्वीब में कट कर रही हूँ जैसे नॉर्मली आलू हम छोटे छोटे पीसेस में कट करते हैं हम उसी तरीके से इसे कट करेंगे तो हमने देखिए छोटे छोटे क्वीब में कट कर लिया है और क्वीब में कट करने के बाद एक लसलस की तरह इसके अंदर से निकलता है जैसे आप कोचु काटेंगे तो उसमें हलका लसलसा पन होता है वैसे इसमें भी हलका लसलसा पन होता है तो इसे हम 10 मिनट पानी में ऐस मेडियम सैज का कटा हुआ प्यांच एक मेडियम सैज का कटा हुआ टमाटर एक बड़ा चम्मस जीरा तीन लॉंग पांचे गोल मरीज तीन पींच डालचीनी और लिया है तीन पींच अध्रब का पंदरश से 20 लसम की कलिया और यहाँ पर मैंने लिया है तीन इलाइची सोरी उसे मैं बताना भूल गई थी इन सारे चीजों को अच्छी तरीके से फाइन फेस्ट कर लेंगे मैंने गैस पे कड़ाई चड़ा दिया है और उसमें मैंने यूज किया है एक बड़ा चम्मच रिफाइन तेल आप इसे सर्सो तेल में बना सकते हैं तो आप सर्सो तेल भी एड कर सकते हैं उसके बाद हमने एड किया है दो तिछ पत्ता एक थोटा चम्मच जीरा और एक मीडियम साइस का कटा हुआ प्याज को इस प्याज को हलका सा गोल्डेन ब्राउन होने तक रोष्ट कर लेंगे तो हमारा प्याज गोल्डेन ब्राउन हो गया है हलका अब हम अपने मेटे आलू को एट कर देंगे अब हम इससे ढग देंगे और लो टू मेडियम फ्लेम पे इसे दस मिनट तक भूजेंगे तो दस मिनट हो गया है हम एक बार अपने सब्जी को चला के मिक्स कर लेंगे तो हमारा मेटे आलू हलका गोल्डेन ब्राउन हो गया है हम इसमें आड करेंगे एक चम्मश नमक आप स्वाधन शार अपना नमक आड करें उसके साथ हम यहां पे आड किये हैं एक मिडियम साइज का कटा हुआ टमाटर इन सारे चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंग यह देखिए हमने चेक किया हमारा मेटे यालू करीब सेवेंटी प्रसेंट टक कुक हो गया है तो अब हम इसे ढग देंगे ढग कर लो टू मिडेम फ्लेम पे पांच मिनट तक कुक करेंगे पांच मिनट हो गया है हम एक बार सारे सबजियों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और हमने जो सारे सालों का पेष्ट बनाया था उससे याठ कर देंगे उसी के साथ हमने थोड़ा सा पानी याठ आट कर दिया है याग कि हमारे घूज भूचते बाक जल्ले न और उसी के साथ हम चोटा चमच हल्दी पाउडर आएंची दन्या पाउडर एक चोटा चमच स्लाल्मेस पाउडर कि एक चुटा चमच कास्मेरी लाल मेर्ज इन सारे चीजों को अब आच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे कर इसा जोर मिडिया करीब पांच मिनट तक भूजेंगे तो पांच मिनट हो गया है एक बार हम अपने सबजी को देख लेते हैं इसे अच्छी तरीके से मेक्स कर लेंगे तो हमारा मसाला करीब 20 परसेंट तक कुक हो गया हमें 10-20 परसेंट तक और कुक करना है तो इसे हम ढखके दो मिनट तक और लो टू मेडियम फ्लेम पे कुक करेंगे तो देखिए, दो मिनट हो गया है, हमारा मसाला अची तरीकी से कुक हो गया है, हमने यहां पर आट के आए एक बड़ा कप गरम पानी और इसे अची तरीकी से मिक्स कर लेंगे और इसे ढख कर करीब दस मिनट तक low to medium flame पे कुक करेंगे तो दस मिनट हो गया है, हमारे आलू एक दम अच्छी तरीके से कुक हो गया है फिर भी हम इसे ढख के, हमें इतना जूल नहीं चाहिए, तो हम इसे ढख के करीब पांच मिनट तक और कुक करेंगे तो पांच मिनट हो गया है, एक बार हम अपने सबजी को चेक कर लेते हैं, यह देखिए हमारे सबजी में अच्छी तरीके से उबाल आ रहा है और हम अपना आलू भी चेक कर पा रहे है, पुरा अच्छी तरीके से गल गया है, पुरा कुक हो गया है हम इसे ढग देंगे और इसे सर्फ करेंगे तो यह रहा हमारा मेटे आलू का सबजी आप इसे गरम भात या रोटी के साथ खाई यह खाने में बहुत ज्यादा टेश्टी लगता है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं कि हमारी रेसिपी कैसी लगी अगर आपको हमारी रे दो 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 में